सो वेलकम बैक आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट इयरफोन के बारे में जो आपको तक्रीबन एक हजार रुपे के आसपास मिल जाएंगी फ्लिपकाट एंड अमेजोन के उपर मुझे बहुत सारे उप्सन मिले मैंने उनके अंदर से सेघ्ट किया हैं जश्ट फाइव इयरफोन जो बैस्ट हैं 1000 के अंदर उनकी बैटरी लाइफ इनकी साउड क्यालिटी ईनकी जो बिल्ड क्याइज उसको चेक किया साथ की साथ कस्तुमेर फीडबेक का ध्यान रखा warranty guys and most important guys इनके water resistance का भी ध्यान रखा and साथ के जाद आपको बता दूँ कि सभी जो earphone है guys उनके discounting links वीडियो के description में डाल दूँगा आप जाकर jack कर सकते हैं खरीड सकते हैं, online buy कर सकते हैं सो चलिए start करते हैं हमारे 5th number की earphone के बारे में जो मापको suggest करने वाला हूँ guys So 5th number पर जो earphone मापको suggest करने वाला हूँ guys वो आती है, infinity glide 120 ये एक JBL का ही brand है guys and काफी जादा best है 12 mm के drivers दिये गए हैं इसके अंदर जो इसकी वज़े से इसकी जो base है, इसकी जो trouble है काफी जादा best होने वाले है इसके जो earbuds हैं काफी एक premium quality के साथ आते हैं metal के बने हुए हैं, काफी जादा best है battery life इसकी हमें कम देखने को मिलते है इस price range के अंदर बट जो sound quality है guys उसके अंदर ये एक best JBL signature sound provide करा देती है Bluetooth connectivity की बात करो तो 5.0 की connectivity दी गए and 7 की साथ IPX5 की sweat proof technology के साथ आते हैं यानि कि आपका पसीना या फिर हलकी बारिस इसका कोच नहीं बेगाड़ने वाले so battery life की बात की जाए तो इसकी 7 या 8 दिन की battery life provide करा देती है and 7 की साथ इसका एक weak point इसकी build quality के अंदर आपको देखने को मिलेगा बट उसके बावजूद अगर आप JBL लवर हैं तो इसकी तरफ जा सकते हैं description में मैं लिंक डाल दूँगा जहां से आप इसे खरीद सकते हैं so चलिए बात करते हैं fort number की earphone के बारे में जो मैं आपको suggest करने वाला हूँ इसके अंदर भी आपको सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं साथ के साथ आपको बतातों कि इसके अंदर आपको Qualcomm चीप सेट देखने को मिल जाता है इसकी जो बैटरी लाइफ है वो आपको 16 हावर तक का प्ले टाइम प्रोएड करा देती है इन लाइन रिमोट कंट्रोल के साथ साथ आपको बेस बूस्टर बटन मिल जाता है काफी ज़्यादा प्रीमियम साउंड क्वैलिटी मिलती है काफी ज़्यादा प्रीमियम डिजाइन और बिल्ड क्वैलिटी देखने को मिलेगी प्ले टाइम भी काफी ज्यादा बैस्ट है और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं डिस्क्रीप्शन में में लिंक डाल दूँगा जहां से आप इसे खरीद सकते हैं प्राइज इसका 999 गया सपास सो चलिए बात कर लेते हैं थर्ड नंबर की एरफोन के बारे में जो मापको सुझेस्ट करूँगा तो थर्ड नंबर पर जो एरफोन आती है गाईज वो आती है बोट रोकरेज की उरसेंड काफी ज़्यादा बैस्ट है दो हजार बीस का मोडल है बट स्टिल मापको एको मैंडिड करूँगा क्यांकि इसके अंदर जो इसकी बैटरी लाइफ दी गई है वो थर्टी हावर का प्लेबैक आपको प्रोइड करा देती है मैंने इसको खुद यूज किया है थर्टी हावर तो नहीं है बट मापको बता दो कि ये ट्वंटी आफिर फिप्टीन हावर के आसपास आपको बैटरी लाइफ प्रोइड करा देती है जो की काफी ज़्यादा बैस्ट है इस प्राइज रेंज के अंदर इसके अंदर भी आपको ब्ल्यूटूथ 5.0 की कोनेक्टिविटी मिलती है बैस्ट बिल्ड क्वैल्टी है बैस्ट डिजाइन है गाईज लाइट वेटिड इयरफोन है गेमिंग के लिए भी एक बैस्ट एंड साउंड क्वैलिटी बेस एंटरबल एक बैस्ट मिक्स्चर दिया गया है इसका इसकी खास बात यह है कि आप इसे 10 मिनिट के लिए चार्ज करें और यह आपको 10 गंटे तक का प्ले टाइम प्रोएड करा देती है इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा जाकर चेक कर सकते हैं काफी ज़्यादा बैस्ट है गेमिंग के लिए भी बैस्ट है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाकर चेक कीजिए सो चलिए बात कर लेते हैं सेगिंड नमबर येरफोन के बारे में जो मैं आपको सुजेस्ट करने वाला हूँ सो सेगिंड नमबर पर जो येरफोन मैं आपको सुजेस्ट करने वाला हूँ गाईज वो आती है बोल्ट की और से मा आपको बता दूँ कि अगर आप बेस लवर हैं तो ये एरफोन आपके लिए बेस्ट है इसके अंदर आपको 10mm के ड्राइवर्स दिये गए हैं जो कि आपको एक डीप बेस प्रोवाइड करा देते हैं अगर मैं इसकी बेटरी लाइब की बात करूँ तो 12 होर्स की बेटरी लाइब प्रोवाइड करा देती हैं और साथ की साथ ये एरफोन गाइज आई-पी-एक्स-5 की वाटर रेजिस्टेंस टगलोंजी के साथ आती है मैं आपको बता दूँ कि काफी ज़्यादा बेस्ट है कमफर्ट फिट के साथ आती है और इसका जो प्राइज है वो काफी ज़्यादा बेस्ट है 750 के आसपास देखने को मिल जाती है इस प्राइज रेंज के अंदर इतनी अच्छी साथ क्वाइल्टी बेस्ट इयरफोन है आप खरीज सकते हैं डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है जाकर चेक कीजिए मोर डिटेल्स एंड ओनलाइन भाई कीजिए इसका मैंने फुल रिव्यू भी दिया है जिसकी वीडियो आपको यहां पर मिल जाएगी काफी ज्यादा बेस्ट है 40 हाउर्स तक का प्लेटाइम आपको प्रोवाइड करा देगी इसकी साउंड क्वैल्टी इसका डिजाइन मैं खुझ सात महीनों से यूज कर रहा हूँ गाईज मुझे कोई भी डिफेक्ट लेगने को नहीं मिला है इनफेक्ट मैं आपको बता दूँ कि इसको मैंने 1400 के आसफास खरीदा था बट इसका अभी का प्राइज 1000 रुपे आसफास ही आपको मिलने वाली है काफी ज्यादा बेस्ट है बेस्ट ओफर मिल रहा है आप इसे खरीद सकते हैं डिस्क्रिप्सल में मैं लिंक डाल दूँगा बोट की इस येरफोन को भी आप 10 मिनिट के लिए चार्ज करेंगे और 10 घंटे तक का प्ले टाइम आपको प्रोइड करा देती है इन फैक्ट मैं आपको पता दूँ कि इस येरफोन को गाईज मैं 5-6 दिन में एक बार ही चार्ज लगाता हूँ काफी ज़्यादा बेस्ट मुझे प्ले टाइम प्रोइड करा रही है साथ की साथ ये एक बेस्ट इयरफोन है मैं आपको खुद सुझेस्ट करूँगा अगर आपका वजट 1000 है तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं बेस्ट इयरफोन है गाईज साथ की साथ मैं आपको पताना चाहूँगा कि सबी एरफोन के डिसकाउंटिंग लिक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आपको आसानी हो जाएने खरीजने में या फिर इनके बारे में डिटेल से जानने में साथ की साथ सब्सक्राइब के रैड बटन को प्रैस करते हैं ताकि सबी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें साथ की साथ आप हमें कमेंट सेलेक्शन में सुझेस्ट कर सकते हैं कि इस लिस्ट के अंदर हमें और कौन सी एरफोन एड़ करनी चाहिए थी या फिर कमेंट कर सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टोपिक के ऊपर चाते हैं सो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में नेक्स्ट किसी टोपिक पर जैहिंद